दोस्तों, एक रशियन लिंक रैंसमवेयर ग्रुप जिसका नाम आर ईवल है, वो इंटरनेट से जो उनकी एक वेबसाइट है वो गायब कर चुके हैं। मतलब कि ये वेबसाइट पे होता क्या था कि ये नेगोशिएट करते थे उस वेबसाइट के थ्रू और उसी वेबसाइट के थ्रू ये अपना टूल देते थे जो कि डिक्रिप्शन टूल होता था, क्योंकि ये इनक्रिप्ट कर देते थे उन कंप्यूटरों को जिस पे भी रैंसमवेयर अटैक होता था, तो उसको डिक्रिप्ट करने के लिए जो टूल लगता था ये वो दे देते थे अगर पैसे वैसे दे दिए जाते थे इनको। अब तक इन्होंने 800 से लेकर 1500 बिजनेसेस को पूरी दुनिया के अंदर अफेक्ट पहुंचाया है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारी कंपनीज ने इनको मिलियंस ऑफ यूएस डॉलर दिए हैं ताकि उनका जो सिस्टम का डेटा है वो बचा रहे और इसी तरीके से अपना गुजारा करते। गुजारा क्या, अब तो ये बहुत ही ज़्यादा अमीर हो चुके हैं। सो मे बी इस वजह से इन्होंने कहा कि चलो अब इंटरनेट से जाने का वक्त आ गया, हम अपने बहुत सारा माल कमा लिया। हालांकि मे बी ये अपनी वेबसाइट चेंज करना चाहते हो, क्योंकि आपको पता है कि ये हैकर एक वेबसाइट पे ज़्यादा टाइम टिकते नहीं है, क्योंकि कुछ ना कुछ लिंक जोड़ के एफबीआई या फिर इसी तरीके की बड़ी एजेंसियां ढूंढ ही निकालती है कि कहाँ बैठा है हैकर। हालांकि सबको मालूम है कि इनका लिंक रशिया के साथ में है, तो मे बी ये रशिया के अंदर भी हो सकते हैं। दोस्तों, आपको बड़े अच्छे तरीके से याद होगा जब तक जियो नहीं आया था तो बहुत सी कंपनियां प्लान बना रही थी इंडिया के अंदर अपना सिम लाने का, इंटरनेट चलाने का। जैसे कि फेसबुक भी सोच रहा था कि भैया फ्री का इंटरनेट देगा वो इंडिया को, और उससे वो कैसे कमाएगा पैसे, वो एडवर्टाइजमेंट दिखाएगा इस इंटरनेट के साथ में। मतलब आपको इंटरनेट फ्री का मिल जाएगा, लेकिन बीच बीच में एड्स वगैरह भी आपको देखनी पड़ेगी उनके इंटरनेट को यूज़ करते वक्त में। लेकिन फेसबुक का वो प्लान तब चौपट हुआ जब जियो ने बाजी मार ली इंडिया के अंदर और एकदम से ही वो अपना राज चला बैठा फ्री का इंटरनेट दे के और इसी के साथ साथ फ्री की कॉलें दे के, और वहीं से फिर जियो के मज़े आने लग गए। सो यहाँ पर अब फेसबुक ने कह दिया है अलविदा इस इंटरनेट बिजनेस को, तो उन्होंने अपनी सारी सैटेलाइट जितनी भी थी वो अमेजॉन को बेच दिया। तो यहाँ पर अमेजॉन ने एक्वायर कर लिया उनकी जितनी भी सैटेलाइट्स थी, क्योंकि उनका भी इंटरनेट का ही प्लान है आने वाला, और दो हज़ार उनतीस तक वो 3236 अपनी सैटेलाइट खुद की लॉन्च करेगा लोअर ऑर्बिट के अंदर, और यहाँ पर 2026 तक तो वो आधी सैटेलाइट लॉन्च भी कर देगा। दरअसल उनका भी प्लान एलॉन मस्क के स्टारलिंक प्रोजेक्ट जैसा ही है। सो यहाँ पर हालांकि इनकी सैटेलाइट का नंबर कम है, लेकिन फिर भी ये शुरुआत तो कर ही रहे हैं। दोस्तों, एक इंडिया की इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड है जिसका नाम है बोट, जो कि हेडफोन बनाने के लिए ज़्यादा पॉपुलर है, और इन्होंने इंडिया का फर्स्ट गेमिंग हेडफोन लॉन्च कर दिया है पच्चीस सौ रुपये के अंदर, जिसका नाम रखा है इमोर्टल वन थाउजेंड डी, जिसके अंदर डॉल्बी एटम्स भी मौजूद है और सेवन पॉइंट वन का सराउंड साउंड भी मौजूद है। और इसका डिज़ाइन आपको एक यूएस की कंपनी है जिसका नाम खुद इसका है ई नाइन हंड्रेड प्रो के जैसा ही लगेगा, क्योंकि उसको मैं भी यूज़ करता हूँ। हालांकि इसके अंदर डॉल्बी एटम्स नहीं है, लेकिन हाँ सराउंड साउंड मौजूद है, वो तो सॉफ्टवेयर से हो जाता है। खैर, लेकिन डॉल्बी एटम्स है बोट के अंदर, सो वो एक अच्छी चीज़ है, सो वो देखना पड़ेगा कैसा है। दोस्तों बहुत सी दुकानों पर आप सामान लेने गए होंगे पहले के वक्त में, जहाँ पर एक बोर्ड लगा होता था कि आज नकद कल उधार, लेकिन वो कल कभी आता नहीं था कि चलो भाई मैं कल ही आ जाता हूँ खरीदने फिर, लेकिन कल वो आता नहीं था। लेकिन पेपल ने वो कल ले आया है, जहाँ पर उन्होंने एक नया फीचर लॉन्च कर दिया ऑस्ट्रेलिया के अंदर, जिसको कहा जाता है पे लेटर। यहाँ पर पूरा कहा जा रहा है बाय now पे लेटर, क्योंकि आप अभी खरीद लो सामान, बाद में पैसा भर देना। सो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही फिलहाल के लिए उन्होंने ये शुरू किया है कि लगता है वहाँ के लोग ज़्यादा ईमानदार होते हैं, इस वजह से उन्होंने कहा है कि भैया तुम तो दे ही दोगे तो हम ये सर्विस तुम्हारे देश से ही पहले शुरू करते हैं। दोस्तों एक बहुत ही फेमस एप्लीकेशन हुआ करती थी जिसका नाम है थोप टीवी। इसके ऊपर आप कई सारे स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म के कंटेंट को देख सकते थे, चाहे नेटफ्लिक्स हो गया, चाहे हॉटस्टार हो गया, या फिर अमेजॉन प्राइम हो गया, और उनके ऊपर जो भी वेब सीरीज डलती थी वो आपको यहाँ पर भी मिल जाती थी। और इसी के साथ साथ लाइव जो टीवी चैनल हुआ करते थे वो भी स्ट्रीम होते थे इस एप्लीकेशन के ऊपर। ये दरअसल एक हैदराबाद का इंजीनियर चला रहा था जिसको महाराष्ट्र साइबर सेल ने पकड़ा है। इसका नाम है सतीश वेंकटेश्वरलू, जिसको पकड़ने के बाद में अब तय किया जाएगा कि कौन कौन सी सज़ाएं देनी है, क्योंकि यहाँ पर पायरेसी का मामला है। इसके ऊपर इसने ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म के कंटेंट चुराए हैं और डाउनलोड करके उनको अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर स्ट्रीम करवाया करता था। तो इस एप्लीकेशन को तो खैर बंद ही कर दिया होगा। और हालांकि टेलीग्राम भी था इसका, जहाँ पर ये फ्री के वेब सीरीज़ वगैरह दे दिया करता था लोगों को। सो उसका टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर रखा था लोगों ने। सो यहाँ पर देखो कई लोगों के चक्कर में जहाँ पर लोगों को फ्री का कंटेंट पसंद था, ये बंदा फंस गया। हालांकि पैसे तो इसने भी बहुत सारा कमाया होगा इस सारे मतलब इलीगल काम से, और इलीगल है पायरेसी दरअसल इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर क्या सारी दुनिया के अंदर ही इलीगल है। और यहाँ पर ये धड़ल्ले से कर रहा था, वो भी खुले आम अपने थोप टीवी के ऊपर। सो यहाँ पर पता नहीं कितने साल की सज़ा थोपी जाएगी इसके ऊपर। दोस्तों बहुत से लोगों का मानना है जैसे कि एलेक्सा आपकी कन्वर्सेशन को सुनती रहती है और उस हिसाब से जैसे ही आप कहते हो कि एलेक्सा ये कर दे तो वो उस पर रिएक्ट करती है, तो मतलब कि एलेक्सा आपकी सारी बातें सुन रही है, ऐसा कहा जा रहा था। और वही सेम चीज़ गूगल के लिए भी कही गई, जो आपका गूगल है, जब आपके मोबाइल के अंदर कोई ओके गूगल कहता है या गूगल नाउ कहता है तो आपका गूगल खुल जाता है और उसके बाद में फिर आपका हेल्प करने के लिए आ जाता है कि भैया बताओ क्या हेल्प कर सकता हूँ मैं आपकी। सो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि भैया गूगल भी इस तरीके से हमारी सारी बातें सुनता होगा, तभी तो वो एकदम से ओके गूगल बोलते ही कैसे कान खड़े हो जाते हैं और वो सुन लेता है हमारी बातें और उसके बाद में चालू हो जाता है how may I assist you, या फलाना ढिमकाना जो भी चीज़ें होती हैं हम सर्च वर्च करते हैं। सो वो चीज़ है यहाँ पर। गूगल तो कहता है कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता, जब आप ओके गूगल बोलते हो तभी वो एक्टिवेट होता है, लेकिन ओके गूगल सुनने के लिए भी तो उसे सारी चीज़ें सुननी होगी कि मतलब एकदम से कान कैसे खड़े हो जाएंगे जब वो सुने, मतलब हमारी बातें सुनेगा और उसके बीच में कहीं ओके गूगल आया तभी तो वो एकदम से अलर्ट हुआ। तो मतलब ये तो बात मुझे भी समझ नहीं आई कि ये कैसे हो सकता है कि मतलब सारी बातें ना सुने, सिर्फ ओके गूगल ही सुने। सो ये एक अजीब सी बात कही है उन्होंने। सो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतनी अपडेट्स थी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और सब्सक्राइब किया तो बेल का आइकॉन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम नहीं चलेगा मैंने कोई वीडियो डाली भी है।